जी हाँ, जैसा कि आपने थंबनेल देखा, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे Jio से कैसे आप loan ले सकते हैं। आज के डेट में जितनी भी बड़ी कंपनियां हैं वो आपको किसी न किसी तरीके से loan सर्व कर रही हैं, चाहे वो पर्सनल लोन हो, होम लोन हो, व्हीकल लोन हो या फिर किसी और तरीके का जो है loan हो। आप अब Jio से पे लेटर ले सकते हैं। कैसे ले सकते हैं, लाइव प्रूफ के साथ बिल्कुल लाइव स्टेप दिखाने वाला हूं कैसे आप यहाँ पे Jio से loan ले सकते हैं। वीडियो को एंड तक देखिएगा और कमाल की बात यह है कि किसी भी तरीके का डॉक्यूमेंटेशन भी नहीं करना होगा, सिर्फ और सिर्फ केवाईसी करनी होगी और इंस्टेंटली आप loan ले सकते हैं। केवाईसी भी बहुत आसान है, जो कि आप इस वीडियो में लाइव प्रूफ के साथ देखेंगे। सबसे पहले आइए देख लेते हैं इस Jio से कैसे आप loan ले सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले तो आपको Jio एप्लीकेशन ओपन करना होगा। यह मेरा Jio एप्लीकेशन ऑन, और यहाँ पे आप देख सकते हैं यूजर इंटरफेस, जितने भी इनके एप्लीकेशंस हैं, जितने भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशंस हैं, सबका लिंक यहाँ पे दिया हुआ है, चाहे वो फाइबर हो, यूपीआई हो, Jio मार्ट हो, Jio सावन हो या फिर अलग-अलग तरीके की जो है सर्विस आप यहाँ पे देख सकते हैं। Jio के जितनी भी सर्विसेज है वो एक ही एप्लीकेशन में लिंक्ड है। इसी तरीके से आप Jio से इंस्टेंट पे लेटर ले सकते हैं। अब इस loan को समझते हैं कि एक्चुअल में ये loan है क्या। तो इसके लिए आपको थ्री डॉट पे यहाँ पे टैप करना होगा और यहाँ पे बहुत सारे सेक्शंस में आपको दिख जाएगा Emergency Data Loan। अब ये समझिए कि ये एक्चुअल में loan है क्या। अगर कभी आप नेट सर्व कर रहे हैं या फिर किसी भी तरीके का कोई एक्टिविटी कर रहे हैं और इमीडिएटली आपका डेटा ख़त्म हो जाए और आपके वॉलेट में पैसे ना हो रिचार्ज करने के लिए भी, कई बार क्या होता है कि जब आपके पास पैसे भी हैं लेकिन आपका डेटा नहीं है आपके फ़ोन के अंदर, तो आप ऑनलाइन भी रिचार्ज नहीं कर सकते हैं। इसके लिए Jio प्रोवाइड कर रहा है इंस्टेंट डेटा रिचार्ज यानी इमरजेंसी डेटा लोन। यहाँ पे आपको एक जीबी तक का डेटा लोन प्रोवाइड किया जा रहा है, जिसका जो है वैल्यू है ग्यारह रुपये का, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। डेटा लोन के तहत आप रिचार्ज कर सकते हैं इमीडिएटली और उसे पे कर सकते हैं अगले रिचार्ज के अंदर। पूरे डिटेल समझते हैं और प्रोसीड भी करेंगे, लाइव रिचार्ज करके भी देखेंगे। तो वीडियो को एंड तक देखिए, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। नो मोर पे क्लिक करते हैं। नो मोर पे क्लिक करने के बाद आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएंगी यहाँ पे, लेकिन सभी इन्फॉर्मेशन को पढ़ने से पहले रिचार्ज करते हैं कि क्या स्टेप हमें फॉलो करने होंगे। तो प्रोसीड now पे सिंपली आपको टैप करना है। करने के बाद आपको दिखाई देगा कि आपका जो इमरजेंसी लोन है वो है एक जीबी का। यहाँ पे अवेलेबल क्वांटिटी जो आपके पास है वो पाँच अवेलेबल है, वो ग्यारह रुपये का है। ग्यारह रुपये का डेटा लोन है एक्चुअल में, किसी भी तरीके का कैश विड्रॉलिंग नहीं है। तो गेट इमरजेंसी डेटा लोन पे हम क्लिक करते हैं सिंपली और एक्टिव प्लान के अकॉर्डिंग एक्टिवेट नाउ पे टैप करते हैं। जैसे ही एक्टिवेट नाउ पे टैप करेंगे, जैसे कि देख पा रहे हैं, इंस्टेंट ये डेटा लोन रिचार्ज हो चुका है बिना किसी एक्टिविटी के। जैसा कि आपने देखा, किसी भी तरीके का आपको यहाँ पे एक्स्ट्रा कोई भी डॉक्यूमेंटेशन नहीं करना पड़ा।
ना ही आपको यहाँ पे आधार कार्ड अपलोड करना है, ना ही आपको पैन कार्ड अपलोड करना है, ना ही किसी और तरीके का एक्टिविटी करना है। आपका नंबर सिर्फ साइन इन है यहाँ पे, उस नंबर से टैप करके आगे फॉरवर्ड करके इंस्टेंटली डेटा लोन ले सकते हैं। पहले तो ये देख लीजिए कि ये डेटा लोन कितनी बार आपको मिलता है। ये डेटा लोन पाँच बार आपको मिलता है। जब भी आप रिचार्ज करते हैं तो पुराने वाले रिचार्ज का पेमेंट, यानी जो भी आपने पुराना लोन लिया है उसे रीपेमेंट करेंगे तो उसके बाद आपको five additional emergency data loan का कोटा मिल जाएगा। उससे आप बार बार रिचार्ज कर सकते हैं। पांच बार उससे आप रिचार्ज कर सकते हैं। रिचार्ज कैसे करना है ऑलरेडी आपने देख लिया है, वैल्यू आपको पता है। इसके लिए किसी भी तरीके की एलिजिबिलिटी नहीं है। अगर आप प्रीपेड यूजर हैं जियो के तो आप इस डेटा लोन का लाभ उठा सकते हैं। था अगर आपको इमरजेंसी में कभी रिचार्ज करने के लिए पैसे ना हो, बहुत ही ज़्यादा इमरजेंसी है, आपको लोन चाहिए ही, यानी डेटा रिचार्ज चाहिए, तो आप जियो का इस सर्विस का लाभ उठा सकते हैं। बहुत सारे यूजर्स को हेल्प मिलेगी। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आई हो लाइक और शेयर करने के साथ चैनल को सब्सक्राइब करिए आगे भी इसी तरीके की इंटरेस्टिंग अपडेट को देखने के लिए। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलता हूँ दोस्तों फिर आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।